तो यार MIUI और Pixel Experience है, दोनों ही एंड्रॉयड ही हैं, पर यार इनमें काफ़ी ज़्यादा अंतर है। एंड्रॉयड यानी कि जो Pixel Experience है वो एक ऑफिशियल स्टॉक एंड्रॉयड आपको देखने को मिलता है और यहाँ पर जो MIUI है उसमें काफ़ी सारी कस्टमाइजेशन मिल जाती है और काफ़ी iOS type बनाया गया है ताकि अगर आपको iOS पसंद है तो आपको ये पसंद आ जाएगा। तो यार यहाँ पर जो है android 12L जो है वो रिलीज़ किया गया है Pixel Experience रोम, जो कि एक कस्टम रोम है। यहाँ पर आपको android 12L देखने को मिलती है, यानी कि सिंबल सेम ही है पर Android 12 है, यानी कि android 12L है। और MIUI 13 में भी नई अपडेट मिली है, उसमें भी यार MIUI 13 के साथ Android 12 ही आया है, Android 12L नहीं। तो यार Android 12 Pixel Experience में आपको कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है, लॉक स्क्रीन आपको बिल्कुल सेम ही देखने को मिलती है और यहाँ पर जो वॉल्यूम कंट्रोल है वो भी यार बिल्कुल सेम ही है, कुछ ज़्यादा चेंजेस यहाँ पर आपको नहीं मिलती हैं। MIUI के कुछ इस प्रकार के हैं, आप देखेंगे। पावर मेन्यू भी यार दोस्तों सेम ही है, आप देखेंगे कोई ज़्यादा चेंजेस यहाँ पर नहीं मिलती हैं। हाँ, यहाँ पर जो एनिमेशन है दोस्तों वो काफ़ी अच्छे कर दिए गए हैं Android 12L में। आप देखेंगे यार यहाँ पर 60 हर्ट्ज़ की स्क्रीन है और यहाँ पर 120 है, तो यहाँ पर आप देखेंगे यार दोनों ही बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हैं। और यहाँ पर एक टेल सी जाती है पीछे की तरफ, वो मेरे को काफ़ी अच्छी लगती है। यहाँ पर आप देखेंगे एनिमेशन जो है वो काफ़ी अच्छे कर दिए गए हैं, आप देखेंगे बिल्कुल यार स्मूथ है, आपको कोई इशू नहीं आने वाला। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इसे जो है फुली क्लियर करते हैं तो आप देखेंगे तो ये फास्ट होता है, तो मेरे को काफ़ी अच्छी लगे यहाँ इसके जो एनिमेशन। कंट्रोल सेंटर दोस्तों कुछ इस प्रकार का है। यहाँ पर जो है बहुत सारे अब टॉगल जो है वो ला दिए गए हैं, आप देखेंगे काफ़ी सारे ऐड कर दिए गए हैं, अलार्म, ऑटो, बहुत कुछ है यार। बहुत पहले कम थे, अब काफ़ी ज़्यादा आ चुके हैं। और MIUI का कंट्रोल सेंटर कुछ इस प्रकार का है जो यार ठीक ठाक देखने में लगता है, कोई ज़्यादा इश्यू नहीं है। Android 12L की जो Pixel Experience की जो चेंजेस हैं वो आई हैं होम स्क्रीन में। तो यहाँ पर अगर आप टैप करते हैं तो अब आपको कुछ इस प्रकार का मेन्यू देखने को मिलता है। MIUI में कुछ इस प्रकार का है, आप देखेंगे MIUI 13 में भी पुराना ही चल रहा है। तो यहाँ पर अगर आपने कोई वॉलपेपर चेंज करना है तो आपको ऐसे इंफॉर्मेशन मिलती है। तो अगर आप यहाँ पर टैप करते हैं तो ये जो है वॉलपेपर चेंज हो जाता है। MIUI में अगर आपको वॉलपेपर चेंज करना है, यहाँ पर जाना है, उसके बाद ये आपको थीम स्टोर में ले जाएगा, वहाँ पर जाकर आप जो है वॉलपेपर चेंज कर पाएंगे। पर यहाँ पर कुछ इसी प्रकार से आप वॉलपेपर चेंज कर पाएंगे। और यार यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आप जाते हैं विजेट सेक्शन में जाते हैं तो अब आपको विजेट सेक्शन यहाँ पर पुराना ही मिलता है MIUI में, पर नया विजेट सेक्शन आया हुआ है, ट्रिक के साथ आप अनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस प्रकार का है। तो अगर हम क्लॉक में जाते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर क्लॉक में जाते हैं तो कुछ इस प्रकार के विजेट ऐसे जो है मिलते हैं। ये iOS जैसे लगते हैं और ये जो है वो एंड्रॉयड के हैं। तो अगर आपने कोई लगाना है तो आप सिंपली यहाँ पर कीजिए एंड ड्रॉप कर दीजिए, तो ये ऐसे आ जाता है। और अगर आपने ये वाला लगाना है तो आप ऐसे लगा सकते हैं। तो ये देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं और काफ़ी मेरे को पसंद आए। MIUI में जो Android 12 की डायनामिक थीमिंग है यार वो बहुत ही ज़्यादा बेकार है। तो आप देखेंगे ये वॉलपेपर रेडिश सा है, तो आपको यहाँ पर सब कुछ रेड देखने को मिलता है गूगल की ऐप्स में। अगर आप MIUI की किसी ऐप में जाते हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, तो ये बिल्कुल वाइट ही रहता है। कंट्रोल सेंटर भी चेंज नहीं होता, तो कुछ भी नहीं होता, बस यह सिर्फ गूगल की ऐप्स में चलता है और आप ऑफ भी नहीं कर सकते। पर यहाँ पर android 12L में आपको बहुत ही अच्छा मिलता है। वॉलपेपर सेक्शन में जाते हैं तो यहाँ पर आपको जो है बेसिक कलर्स मिल जाते हैं और यहाँ पर वॉलपेपर कलर मिल जाते हैं। तो आपको जो भी पसंद है आप लगा सकते हैं, अगर आपको नहीं पसंद तो आप नॉर्मल भी यहाँ पर पिक कर सकते हैं जो भी आपको कलर चाहिए। थीम आइकॉन भी है, अगर आपको थीम आइकॉन चाहिए तो ये आइकॉन भी चेंज हो जाते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा है। तो मेरे को ये जो मेन्यू है काफ़ी पसंद आया। यही यार चेंजेस हैं यहाँ पर। और अगर आप कंट्रोल सेंटर में जाते हैं, यहाँ पर जाते हैं, यहाँ पर टैप करेंगे तो आप देखेंगे ऐसा मेन्यू आता है इंटरनेट का। तो ये जो है काफ़ी सिमिलर अब कर दिया गया है। आप देखेंगे यहाँ पर टैप करते हैं ऐसे आता है, यहाँ पर ऐसे आता है, तो अच्छा लगता है देखने में। तो बहुत ही जल्द यार मैं एक वीडियो बनाऊंगा कि आप Android 12L Pixel Experience ROM अपने डिवाइस में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो थोड़ा सा वेट कीजिए, बहुत ही जल्द मैं वीडियो बनाने वाला हूं। तो ये एक छोटा सा कंपैरिजन था यहाँ पर। तो ये आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.